Hello crushers, welcome to Crashup YOLO series. और आज हम पढ़ने वाले हैं Adiabatic Process के बारे में। Adiabatic Process होता क्या है पहले हम उसे समझेंगे, और उसकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी कंडीशन है PV raise to power gamma. कि गामा क्या है, PV raise to power gamma constant होता है, इसका डेरिवेशन क्या होता है हम वो भी देखेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फिर नेक्स्ट स्टेज में हम पढ़ेंगे कि work done in an adiabatic process क्या होता है, और उसके भी जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस हैं सारे के सारे इसी सिंगल वीडियो में कंप्लीटली कवर कर लेंगे। तो आपको इस वीडियो को देखने के बाद Adiabatic Process के लिए और कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो पूरी YOLO series ही आप देख लो, उसके बाद आपको कुछ और देखने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम vikrant kirar है और अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Crashup एग्जिस्ट करता है ताकि सभी तक highest quality education absolutely free में पहुंच सके। एजुकेशन एक्चुअली अपॉर्चुनिटी होती है जो सभी को मिलनी चाहिए कि वो अपनी ज़िंदगी को बदल सकें। और अगर आपको भी ऐसा लगता है तो प्लीज़ इस मिशन में मेरी मदद करो, crashup को सपोर्ट करो ताकि सभी तक high quality videos absolutely free में पहुंच सकें। उसके लिए आप इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स हैं उसके थ्रू भी आप हमें सपोर्ट कर सकते हो, डोनेट कर सकते हो। आप पेटीएम का यूज़ कर सकते हो, पेपल का यूज़ कर सकते हो या फिर यूपीआई का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। साथ में इस वीडियो के कलरफुल नोट्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं Adiabatic Process होता क्या है। नाम से यहाँ पे पता चलता है कि एडियाबेटिक यानी कि कोई भी हीट का ट्रांसफ़र यहाँ पर नहीं होगा। तो हम इस चीज़ को लिख लेंगे सबसे पहले, नो हीट ट्रांसफ़र। कौन सा वाला हीट का ट्रांसफ़र नहीं होगा? यहाँ सिस्टम और सराउंडिंग के बीच में किसी भी तरह का हीट ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है। यानी कि अगर मैंने ये वॉल्स बनाई है और यहाँ पे लिख दिया है adiabatic walls and adiabatic piston, तो ये हमारा एक Adiabatic Process हो सकता है। अच्छा, अब इसमें प्रोसेस क्या होगा? यहाँ पर या तो मैं इसे कंप्रेस कर सकता हूँ या इसको एक्सपैंड कर सकता हूँ। कंप्रेस करने के लिए मैं देखो यहाँ पर फोर्स लगाऊंगा ऐसे, या बोल सकता हूँ यहाँ पर देखो मैं छोटे-छोटे इस तरीके से वेट्स बढ़ाता जाऊँ, धीरे-धीरे बढ़ाऊंगा, है ना। क्वाजी स्टैटिक प्रोसेस होते हैं हमारे सारे स्लो प्रोसेस, तो धीरे-धीरे यहाँ पर मैं बढ़ाता जाऊँगा प्रेशर, तो ये इस तरीके से कंप्रेस हो जाएगी। या फिर हो सकता है मैं यहाँ से इनको हटाता चलूँ तो ऊपर प्रेशर कम हो जाएगा यहाँ पर, है ना, गैस का प्रेशर कम होगा तो गैस एक्सपैंड करेगी। ऐसे केस में हम बोलेंगे कि गैस का एडियाबेटिक कंप्रेशन या एक्सपेंशन हुआ है और उसी की कुछ कैलकुलेशंस हमें करनी होंगी। अच्छा, तो एक काम करते हैं, इसका कंपैरिजन करते हैं। सबसे पहले तो मान लो हमारे पास ये एक इनिशियल स्टेज थी और ये हमारा पीवी ग्राफ है। सबसे पहले हम देखते हैं कि अगर मेरा isobaric process होता तो ग्राफ किस तरीके से बनता। यहाँ से इस तरीके से स्ट्रेट लाइन, ये होता हमारा आइसोबैरिक कोई भी प्रोसेस। दूसरा प्रोसेस इस तरीके से जो होता है वो कौन सा प्रोसेस होता? देखो इस प्रोसेस में हमारी वॉल्यूम कांस्टेंट है तो इसको हम बोलते हैं आइसोकोरिक, आइसोकोरिक प्रोसेस।
तीसरा प्रोसेस भी हम पढ़ चुके हैं जो होता है हमारा आइसोथर्मल, उसका ग्राफ कुछ इस तरीके से जाता है, ये होता है आइसोथर्मल प्रोसेस। इसमें P V is equal to constant, इस तरीके से हमारे न्यूमेरिकली ग्राफ की जो सॉरी इक्वेशन होती है वो P V is equal to constant होती है। और आज जो हमको पढ़ना है वो है हमारा Adiabatic Process, उसका भी ग्राफ कुछ इस तरीके से होता है, ये होता है एडियाबेटिक, और इसकी जो इक्वेशन होती है वो होती है P V raise to the power gamma is equal to constant. ये हमारी एडियाबेटिक प्रोसेस की इक्वेशन होती है। अब आप बोलोगे ये गामा क्या है, तो गामा होता है C P upon C V. C P क्या होती है, F plus two divided by two times R. C V होता है F divided by two R. तो यहाँ से गामा की वैल्यू आ जाती है, देखो सब चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी, आर से are, to से टू, और गामा की वैल्यू आ जाती है F plus two divided by F. यहाँ पर एफ होती है हमारी डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब एडियाबेटिक प्रोसेस में सबसे ज़रूरी है हमें ये डेराइव करना कि P V raise to power gamma constant क्यों होता है, तो इसी को डेराइव करते हैं। हम डेराइव करेंगे P V raise to the power gamma is equal to constant, जो कि एडियाबेटिक प्रोसेस की कंडीशन होती है। तो इस कंडीशन को डेराइव करने के लिए हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन से। हमारे पास फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन होती है Q is equal to work done plus delta U. अगर हम एक बहुत ही छोटे से चेंज की बात करें, छोटा सा यहाँ पर एक्सपेंशन हुआ है, यहाँ पर हमारे पास जो इक्वेशन हो जाएगी वो क्या बन जाती है, D Q is equal to D W plus D U. छोटा सा चेंज इन इंटरनल एनर्जी हो जाएगा, छोटा सा वर्क डन हो जाएगा और छोटा सा हीट। अच्छा, क्योंकि प्रोसेस एडियाबेटिक है तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, हीट ज़ीरो होगी, कोई भी हीट का एक्सचेंज यहाँ पर नहीं हो रहा है, तो हमको ये तो ज़ीरो होने वाला है क्योंकि प्रोसेस इज एडियाबेटिक। ओके, तो हमारे पास आता है zero is equal to D W, छोटा सा वर्क डन क्या होता है, वर्क डन हमेशा होता है work done by gas is P dot D V, ये तो यही आने वाला है, प्लस डी यू कितना होता है ये हमें पता है किसी भी प्रोसेस के लिए, इसकी वैल्यू होती है N C V delta T, यहाँ पर छोटा सा है तो वो हो जाएगा N C V D T. Okay, ये आ गई हमारे पास इक्वेशन नंबर वन। अब यहाँ पर देखो हमारे पास प्रेशर भी वेरिएबल है, वॉल्यूम भी वेरिएबल है और टेम्परेचर भी वेरिएबल है, तो सारी की सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं। हमें कुछ वेरिएबल्स को कम करना चाहिए। कम करने के लिए हम किस इक्वेशन का सहारा लें, हमारे पास और एक इक्वेशन है आइडियल गैस इक्वेशन, जो तो हमेशा ही वैलिड है। तो हम लिखेंगे P V is equal to N R T, हमारी इक्वेशन है। इसको डिफ्रेंशिएट करो, तो यहाँ पर देखो पी वी को जब डिफ्रेंशिएट करोगे, दोनों वेरिएबल हैं, तो एक बार पी कांस्टेंट मान के डी वी लिखेंगे और दूसरी बार वी कांस्टेंट मान के डी पी लिखेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड का हमारे पास हो जाता है P D V plus V D P, हाँ। और राइट हैंड साइड में हमारे पास एन और आर, एन किसी भी सैम्पल के लिए जिसकी हम बात करें हमारे सिस्टम में एन की वैल्यू कांस्टेंट होती है, तो एन आर कांस्टेंट है, तो ये हमारे पास हो जाएगा एन आर डी टी। यहाँ से हम लिख सकते हैं D T is equal to P D V plus V D P divided by N R. ये है हमारी इक्वेशन नंबर टू और इसी वैल्यू को हमें यहाँ पर यूज़ कर लेना है डी टी की जगह। देखो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाती है, zero is equal to P D V plus N C V और डी टी की जगह लिख देंगे P D V plus V D P divided by N R. इसे सिंप्लीफाई करते हैं। देखो एन से एन कट जाएगा और आर यहाँ चला जाएगा, फिर आर को हम दूसरी तरफ भेजेंगे तो हमारे पास जो ओवरऑल इक्वेशन बनने वाली है वो हो जाएगी R into P D V plus C V into P D V plus C V into V D P is equal to zero. अब ये यहाँ पर और एक चीज़ देखो, यहाँ पर हमारे पास पी डी वी है, यहाँ पर हमारे पास पी डी वी है, कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास ब्रैकेट में बचेगा सी वी प्लस आर, तो इसको भी हम लिखते हैं, ये बचता है C V plus R into P D V plus C V into V D P is equal to zero. अब इस चीज़ को ध्यान से देखो, क्या मैं इसे सी पी लिख सकता हूँ? क्योंकि हमारे पास मेयर्स रिलेशन के हिसाब से सी पी की वैल्यू होती है सी वी प्लस आर और ये किसी भी आइडियल गैस के लिए ट्रू है। तो यहाँ पर इसी चीज़ को मैं लिख दूंगा कि this is equal to C P multiplied by P D V plus C V multiplied by V D P is equal to zero. अब यहाँ पर से आगे कैसे बढ़े, इसको किस तरीके से सॉल्व करें। यहाँ पर आप इस पूरी टर्म को डिवाइड कर दो प्रेशर, वॉल्यूम और सीवी से, तो देखो ये काफ़ी सिंप्लीफाई हो जाएगी, है ना। और हमारे पास वैल्यू आ जाएगी, ये वाली टर्म में क्या बचेगा, प्रेशर से प्रेशर कट जाएगा और हमारे पास बचेगा C P divided by C V multiplied by D V upon V plus यहाँ पर क्या बचेगा हमारे पास, देखो सी वी से सी we cut गया, वॉल्यूम से वॉल्यूम कट गया और बचता है डी पी अपॉन पी, बचता है D P upon P is equal to zero.
अब किसी भी आइडियल गैस के लिए सीपी की वैल्यू क्या होती है, जो भी होती है कांस्टेंट होती है, F plus two divided by two times R. और सीवी की वैल्यू क्या होती है, वो भी होती है एफ बाई टू आर, वो भी एक कांस्टेंट होती है किसी भी गैस के लिए। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं इसको हम एक और कांस्टेंट डिफाइन कर दें और हम लिखते हैं gamma into D V upon V plus D P upon P is equal to zero, where gamma is equal to C P upon C V, ऐसा हमने डिफाइन कर दिया है। अब ये बहुत ही आसान बन गया है, इसे हम इस तरीके से इंटीग्रेट कर सकते हैं, है ना। यहाँ पर अगर मैं इंटीग्रेट करूँगा डी वी अपॉन वी, ये क्या हो जाएगा, L N V, natural log, ठीक है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाती है, gamma as it is constant था, L N of V plus हमारे पास आ जाएगा L N of P is equal to zero. अच्छा, यहाँ पर क्योंकि हमने इनडेफिनेट इंटीग्रल किया है तो यहाँ पर कुछ कांस्टेंट यहाँ पर ऐड हो जाएगा, तो some plus constant is equal to zero, इस तरीके से आप लिख सकते हो। अब हमें लॉग की प्रॉपर्टीज़ लगानी है, तो ये गामा जो बाहर है अगर मैं उसे लॉग के अंदर लूँगा तो वो v raise to the power gamma हो जाएगा, है ना। तो हमारे पास हो जाता है L N of v raise to power gamma plus L N of pressure is equal to some another constant, C को मैं दूसरी तरफ ले गया। फिर से लॉग की प्रॉपर्टी लगा दो तो ये एक लॉग और दूसरा लॉग जो है दोनों आपस में जब ऐड होते हैं तो अंदर वाली चीज़ें मल्टीप्लाई हो जाती है। हमारे पास आ जाता है L N of P into V raise to power gamma is equal to some constant, या फिर मैं लिख सकता हूँ P V raise to power gamma is also constant. और यही हमें प्रूव करना था। हमारे पास किसी भी Adiabatic Process के लिए एक कंडीशन आ गई है। फिर से देख लेते हैं हमने किया क्या। हमने स्टार्ट किया फर्स्ट लॉ के इक्वेशन से, छोटा सा हमने डिफरेंशियल वाली इक्वेशन ली, D Q is equal to D W plus D U. Adiabatic process है तो हीट ट्रांसफर नहीं होगा, इसलिए इसकी वैल्यू जीरो आती है। वर्क डन हमेशा पी डी वी होता है, डी यू हमेशा N C V D T होता है, ये हमने लिख दिया। हमारे पास दूसरी इक्वेशन थी P V is equal to N R T, यहाँ से हमने इसे भी डिफ्रेंशिएट किया और डी टी की टर्म को हमने यहाँ पर रिप्लेस कर दिया। फिर बस उसे हम सॉल्व करते गए। सी वी प्लस आर को हमने एक बार सी पी लिखा, तो ये हमने मेयर्स रिलेशन का यूज़ कर लिया। फिर यहाँ पर इसको नीचे डिवाइड कर दिया और देखते देखते हमारे पास इस तरीके से इंटीग्रेट करके कंडीशन हमारी आ जाती है कि P V raise to power gamma is equal to constant होता है। अब इसकी थोड़ा फील लेने की कोशिश करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ।
Adiabatic process में हमने डिराइव कर लिया P V raise to power gamma की वैल्यू कांस्टेंट होती है, लेकिन इसको समझते हैं तो उसको समझने के लिए हम सबसे पहले पी वी ग्राफ बनाएंगे। और पी वी ग्राफ में भी पहले P V raise to power gamma is equal to constant को समझने से पहले हम समझेंगे P V is equal to constant का मतलब क्या होता है। तो हमारे पास एक आइसोथर्मल प्रोसेस होता था, आइसोथर्मल प्रोसेस, उसमें हमारे पास टी की वैल्यू कांस्टेंट होती थी, राइट। इसका मतलब P V is equal to N R T होता है, तो वो भी हमारे पास कांस्टेंट आ जाता था। इसका ग्राफ हमें पता है किस तरीके का बनता था। इसका ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, आइसोथर्मल। अब मैं यहाँ पर अगर किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट की बात करूँ, मान लो ये हमारा पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है, यहाँ पर इस ग्राफ का कुछ स्लोप होगा इस तरीके से। उस स्लोप को मैं जानने की कोशिश करता हूँ, तो स्लोप क्या होता है, D Y upon D X. हमारे केस में यहाँ पर ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, है ना, ये वाई है, ये एक्सिस एक्स है। हमारा जो स्लोप होगा, स्लोप हो जाएगा D P upon D V. इसी को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, slope is equal to D P upon D V. उसकी वैल्यू मुझे पता करनी है, कैसे पता करूँगा, यहाँ पर देखो इसी को डिफ्रेंशिएट कर दो, तो यहाँ से आप इसे डिफ्रेंशिएट करोगे तो आता है P D V plus V D P is equal to constant का डिफरेंशियल हो जाएगा ज़ीरो, और यहाँ से मिलता है D P upon D V is equal to minus P upon V. Slope की वैल्यू हमारे पास आइसोथर्मल में आ जाती है, slope is equal to minus P upon V. इस पॉइंट पर जो भी स्लोप है वो हम इस तरीके से पता कर सकते हैं। अब हम कंपेयर करेंगे इसको हमारी एडियाबेटिक प्रोसेस से। Adiabatic process, adiabatic process में हमें पता है P V raise to power gamma की वैल्यू होती है कांस्टेंट, और हमें एक और चीज़ पता है कि स्लोप की जो वैल्यू होगी वो अगेन फिर से हो जाएगा D P upon D V, क्योंकि ग्राफ्स तो सेम ही है। तो अब यहाँ पर D P upon D V की वैल्यू पता करने के लिए हम फिर से इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे यहाँ पर से, देखो इस तरीके से, तो वो हो जाएगा, आ, पहले पी को कांस्टेंट रख लो, तो v raise to power gamma को डिफ्रेंशिएट करोगे तो आ जाएगा gamma into v raise to power gamma minus one times d V plus, अब की बार इसे कांस्टेंट मान लो, तो ये हो जाएगा हमारे पास v raise to power gamma times d P is equal to, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो आ जाएगा ज़ीरो। हम्म, अब इसको फिर से आप दोनों तरफ P V raise to power gamma से डिवाइड कर दो यहाँ पर इस तरीके से, तो बहुत आसान हो जाएगा। P V raise to power gamma से डिवाइड कर दो, इधर भी कर सकते हो P V raise to power gamma, लेकिन ये वैल्यू अपने आप ज़ीरो होने वाली है, है ना, तो ये तो है ही ज़ीरो। यहाँ पर आप देखो P से P cut गया और हमारे पास आ जाता है।
Gamma into D V upon V. देखो नीचे v raise to power gamma है, ऊपर v raise to power gamma minus one है, यानी कि ओवरऑल हमारे पास नीचे एक वी आने वाला है। प्लस दूसरी तरफ क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास v raise to power gamma से v raise to power gamma cut जाएगा और ये आ जाएगा d P upon P is equal to zero. और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ स्लोप, यानी कि d P upon d V की जो वैल्यू आने वाली है वो आ जाएगी minus gamma times P upon V. इसकी वैल्यू आ जाती है minus gamma times P upon V. इस पॉइंट पर आइसोथर्मल का स्लोप आता है माइनस पी अपॉन वी, और अगर यहीं से मैं एडियाबेटिक प्रोसेस करूँ, मान लो मेरे को यहाँ से इस तरीके से आइसोथर्मल एक्सपेंशन नहीं करना है, मेरे को यहाँ से बोलना है मुझे एडियाबेटिक एक्सपेंशन करना है, तो ग्राफ या तो ऐसे जा सकता है, ऐसे जा सकता है, ऐसे जा सकता है, ऐसे जा सकता है, कहीं भी जा सकता है, स्लोप बताएगा किधर जा रहा है। तो यहाँ पर मैं अगर स्लोप्स को इनके कंपेयर करूँ तो देखो P upon V, P upon V दोनों में सेम है, माइनस दोनों में सेम है, एक एक्स्ट्रा फैक्टर आ गया गामा का। गामा क्या होता है वो देख लेते हैं। हमारे पास गामा की वैल्यू होती है C P upon C V. C P की वैल्यू कितनी होती है, F plus two divided by two times R. ये आता है सी वी हमारे पास F divided by two times R. यहाँ से इसकी वैल्यू आ जाती है F plus two divided by F. और एफ की आप कोई भी वैल्यू डालो, इसकी वैल्यू एक्चुअली वन से बड़ी आ जाएगी, गामा की वैल्यू हो जाएगी one plus two divided by F. F की वैल्यू होती है थ्री, फाइव, सिक्स या जो भी वैल्यू है, ये वैल्यू हमेशा वन से बड़ी है। तो हम लिखेंगे as gamma is more than one, slope of adiabatic is more than slope of isothermal. ये मैंने कुछ गलत लिख दिया, क्यों? क्योंकि देखो एक माइनस भी लगा हुआ है ना, तो हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की अगर बात करें, ओनली मैग्नीट्यूड की बात करें, तो हमारे पास इस तरीके से पता चलता है कि अच्छा एडियाबेटिक के लिए स्लोप की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन क्योंकि वो नेगेटिव में है तो हम यहाँ से देख के बताएंगे कि यहाँ से देखो नेगेटिव में स्लोप बढ़ाना है तो इस तरीके से ऐसा हमारे पास ग्राफ जाएगा, है ना, यहाँ से कुछ ऐसा जाएगा। तो इस पॉइंट से हमारा एडियाबेटिक का ग्राफ कुछ ऐसा जाएगा। This will be adiabatic graph. हम लिख सकते हैं adiabatic graphs are more steeper than isothermal, steeper curve than isothermal.
अब देखो ये दोनों ना स्ट्रेट लाइन तो है नहीं, तो हमें क्वेश्चन में डायरेक्टली पता नहीं चल सकता। मान लो मुझे एक इस तरीके से ग्राफ दिया हुआ है और ऐसे ग्राफ बना हुआ है ना, पीवी ग्राफ, तो मैं बता नहीं सकता देख करके कि ये आइसोथर्मल का ग्राफ है या एडियाबेटिक का ग्राफ है। तो यहाँ पर लिखा रहेगा अक्सर कि ये आइसोथर्म है या फिर ये एडियाबेटिक का ग्राफ है। लेकिन अगर मुझे क्वेश्चन में ऐसा दिया हुआ है कि ऐसे दो प्रोसेस हैं और जाने पहचाने से ऑप्शन है, और अगर मुझे अब देख के बताना है इनमें से कौन सा आइसोथर्मल है कौन सा एडियाबेटिक है, तो मुझे पता है कि जो ज़्यादा स्टीप होता है वो हमारा एडियाबेटिक ग्राफ होता है और ये वाला हमारा आइसोथर्मल होगा। यही हमें समझना था। जल्दी से ग्राफ्स की प्रैक्टिस कर लेते हैं। हमें बोला गया है कि मान लो V1 से लेकर के V2 तक एक्सपेंशन हुआ है, तो एक्सपेंशन दो तरीके से किया गया है, आइसोथर्मल और एडियाबेटिक। किस तरीके से उसके ग्राफ होंगे, तो पहले मैं बनाता हूँ कोई आइसोथर्मल ग्राफ यहाँ पर इस तरीके से, है ना। तो ये हो जाएगा हमारा आइसोथर्मल, क्या होगा ये एक्सपेंशन, है ना। और एडियाबेटिक एक्सपेंशन करना है हमको, ये सेम इनिशियल कंडीशन से मैं एक्सपैंड कर सकता हूँ। मैं आइसोबैरिक एक्सपेंशन करता तो सेम वॉल्यूम तक मेरा ऐसा ग्राफ आता। अब एडियाबेटिक एक्सपेंशन करना है तो मेरा ग्राफ वॉल्यूम तो देखो यहीं तक आना है मेरे को, लेकिन ग्राफ थोड़ा स्टीपर होगा, है ना। तो स्टीप होगा मतलब वर्टिकल की तरफ ज़्यादा होगा वो। यहाँ से हमारा कुछ ऐसा ग्राफ आने वाला है, ये this will be adiabatic. Similarly ये भी एडियाबेटिक एक्सपेंशन कहलाएगा, एक्सपेंशन। अब आप इसको इस तरीके से याद नहीं रखते कि हमें हमेशा ऊपर वाला आइसोथर्मल होता है, नीचे वाला एडियाबेटिक होता है। क्यों ऐसा याद रखना गलत हो जाएगा। देखो मान लो इस बार हमको बोला गया है कि हमें इस जगह से वी वन से लेकर के वी टू तक कंप्रेशन करना है। पहले आइसोथर्मल कंप्रेशन करते हैं। मान लो हम यहाँ पर थे इस जगह पर, और यहाँ से अगर मैं आइसोथर्मल कंप्रेशन करता हूँ इस तरीके से मेरा ग्राफ यहाँ तक आ जाएगा। This is V two, this is isothermal compression. अगर मुझसे एडियाबेटिक कंप्रेशन पूछा जाए तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगा, मुझे वॉल्यूम फाइनली इस वॉल्यूम तक पहुँचना है, वो जो भी है। तो ग्राफ ऐसा भी जा सकता है, ऐसा भी जा सकता है, ये तो नहीं होगा क्योंकि ये तो आइसोथर्मल है। तो कौन सा वाला ग्राफ सही होगा, ये वाला है ये वाला, जो ज़्यादा स्टीप है, जिसका स्लोप का मैग्नीट्यूड ज़्यादा, जो ज़्यादा वर्टिकल जैसा दिखाई दे रहा है, तो ये ज़्यादा वर्टिकल की तरफ है। तो हमारा ग्राफ एक्चुअली यहाँ से इस तरीके का आने वाला है, है ना। ये हो जाएगा हमारा एडियाबेटिक कंप्रेशन।
इसको फील करने की भी कोशिश करते हैं कि ये प्रोसेस एक्चुअली है कौन सा। मान लो मेरे पास इस तरीके से कोई सिस्टम है और इसमें गैस है, है ना। अब मैं इसको बंद कर दूँ यहाँ पर से और इसको अगर मैं कंप्रेस कर दूँ, अगर मेरी ये कंडक्टिंग वॉल्स हैं तो इसका टेम्परेचर सराउंडिंग के टेम्परेचर के बराबर रहेगा हमेशा, है ना, धीरे धीरे कंप्रेस करें। उस केस में हमारे पास आइसोथर्मल कंप्रेशन होगा। लेकिन अगर मेरी एडियाबेटिक वॉल्स हैं, जैसे अगर ये प्लास्टिक है तो एडियाबेटिक वॉल हो गई, तो उस केस में हमारे पास जब मैं कंप्रेस करूँगा, दोनों ही केसेस में देखो वॉल्यूम तो मैंने इतना ही कम किया है, अब की बार मेरा ग्राफ ये होगा, मेरी फाइनल स्टेट यहाँ पर होगी। इसका मतलब क्या होगा, ये तो सेम टेम्परेचर था, अच्छा तो यहाँ पर एक्चुअली टेम्परेचर बढ़ चुका होगा, तो अगर मैं इसको एडियाबेटिकली कंप्रेस कर रहा हूँ इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा। हमने Adiabatic Process के लिए एक बहुत ही अच्छी इक्वेशन डिराइव कर ली है, P V raise to the power gamma is equal to constant. इससे हम बड़ी आसानी से पी वी ग्राफ बना सकते हैं, लेकिन कई बार क्वेश्चन में प्रेशर और वॉल्यूम के रिलेशन के अलावा भी सवाल पूछे जा सकते हैं। जैसे हमारे पास टेम्परेचर और वॉल्यूम के बारे में कुछ रिलेशन पूछ लिया, या फिर प्रेशर और टेम्परेचर के बारे में कुछ पूछ लिया, तो वो भी हम डिराइव कर सकते हैं। किसका यूज़ करेंगे यहाँ पर, आइडियल गैस इक्वेशन का। देखो हमारे पास क्या होता है, P V is equal to N R T. मान लो मुझे यहाँ से प्रेशर हटाना है, टेम्परेचर लाना है। देखो मैं प्रेशर को लिख दूंगा, यहाँ से क्या लिख सकता हूँ, pressure is equal to N R T upon V, correct. अब इसी चीज़ को यहाँ पर लिख दो तो हमारे पास आ जाता है N R T upon V multiplied by V raise to power gamma is equal to constant. अब ध्यान से देखो, ये एन और आर तो अपने आप में कुछ कांस्टेंट होंगे किसी भी सैंपल ऑफ गैस के लिए, नंबर ऑफ मोल्स तो बराबर रहते हैं, बदलते नहीं हैं। तो यहाँ से हमारे पास एन आर इधर चला जाएगा, ये कोई और कांस्टेंट बन जाएगा। टेम्परेचर ऊपर है, वॉल्यूम की पावर गामा है और नीचे डिनोमिनेटर में एक और वॉल्यूम है, तो ये चला जाएगा ऊपर, गामा माइनस वन बन जाएगा। इसको हम लिखेंगे T V raise to power gamma minus one is equal to constant. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसका हम ग्राफ भी बना सकते हैं। ये है हमारा वॉल्यूम, ये है हमारा टेम्परेचर। टीवी, अगर TV is equal to constant होता तो हमारे पास एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आ जाता। अब टीवी के पास दोनों वन वन नहीं है तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला नहीं आएगा, लेकिन आने कुछ हाइपरबोला ही वाला है, क्योंकि गामा की वैल्यू क्या होती है, देखो गामा होता है हमारे पास, gamma is equal to one plus two divided by F. तो गामा की वैल्यू मोर देन वन आती है, तो ये जो भी वैल्यू होगी कुछ पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी, जैसे T V raise to power point two five, इस तरह की कोई। तो यहाँ पर भी हमारे पास आने वाला है एक हाइपरबोला।
इस तरीके से। पर ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला नहीं होगा, बस हाइपरबोला है। ऑल राइट, अब हमारे पास दूसरा रिलेशन हम डिराइव करना चाहेंगे। इस बार हम वॉल्यूम हटा देंगे, प्रेशर और टेम्परेचर के बीच में देखना है। तो P V is equal to N R T का ही यूज़ करेंगे। इस पर वॉल्यूम को हम देखते हैं, वॉल्यूम को हम क्या लिख देंगे, N R T upon P. इसे रख दीजिए आप P V raise to power gamma is equal to constant पे ये वाली वैल्यू रख दो, तो हमारे पास आता है प्रेशर इंटू वॉल्यूम की जगह मैं रख दूँ N R T upon P raise to power gamma is equal to constant. अब ये जो भी वैल्यूज है एन और आर अपने आप में कांस्टेंट थे, उसकी पावर आप कुछ भी चढ़ाओ वो भी कांस्टेंट रहेगा, और उसको दूसरी तरफ ले जाओ तो वो भी अपने आप में कुछ कांस्टेंट आने वाला है। यहाँ से मैं लिख सकता हूँ प्रेशर मल्टीप्लाइड बाई टेम्परेचर की power gamma divided by pressure की power gamma is equal to constant, कोई और कांस्टेंट है ये। ओके, इसको मैं सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ प्रेशर की पावर क्या हो जाएगी, देखो ऊपर में है वन, नीचे है गामा, तो ये हो जाएगा one minus gamma multiplied by temperature की power gamma is equal to constant. हम्म, अब देखो यहाँ पर दोनों ही जो टर्म्स हैं उसमें कुछ गामा गामा वाली पावर आ रही है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसका अंडर रूट ले लेता हूँ, इस पूरी के पूरी इक्वेशन की पावर मैं one by one minus gamma कर दूँ, तो यहाँ पे जाकर के मल्टीप्लाई हो जाएगी। हमारे पास देखो टर्म क्या बचती है, प्रेशर एज इट इज़ आ जाएगा, टेम्परेचर की पावर आ जाएगी gamma upon one minus gamma is equal to constant. इसका भी ग्राफ बना लेते हैं। हमारे पास इस बार यहाँ पर है प्रेशर, यहाँ पर है टेम्परेचर। कैसा ग्राफ आने वाला है, क्या ये भी हाइपरबोला आने वाला है? देखो गामा की वैल्यू क्या होती है, 1.2 समथिंग या 1.3 या 1.5, ऐसी कुछ वैल्यूज़ ही रहने वाली है उसकी। और यहाँ पर 1 माइनस समथिंग है, इफेक्टिवली ये नेगेटिव नंबर हो जाता है ना, और <laughs> आगे नेगेटिव हो जाएगा और माइनस वन और ज़ीरो के बीच में कुछ रहने वाला है। तो यहाँ पर ओवरऑल हमारे पास कुछ ऐसी टर्म आ जाएगी P into T raise to power minus three या माइनस फाइव, इस टाइप का कुछ ग्राफ आने वाला है। तो यहाँ पर हम देखते हैं this is equal to constant आता है, या फिर हम लिख सकते हैं P is proportional to T cube, या क्यू थ्री नहीं आएगा एग्जैक्टली, पर ऐसा कुछ ग्राफ आने वाला है। तो वो जो ग्राफ होता है कुछ इस तरीके के होते हैं, है ना। यहाँ पर हम लिखेंगे pressure is proportional to temperature की पावर, ये पावर उधर जाएगी तो माइनस यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाता है ना, माइनस हो जाता है, तो ये आ जाता है gamma upon gamma minus one. अब ये जो ग्राफ्स हैं वो उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए नहीं है, लेकिन ये जो तीन इक्वेशन हमने डिराइव करी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लो हमें बोला गया है कि एक इनिशियल स्टेट से एक्सपेंशन हुआ है एडियाबेटिकली और हमें P1, V1, P2, V2 को रिलेट करना है तो हम इस वाली इक्वेशन का यूज़ करेंगे और रिलेट करेंगे। सेम एक्सपेंशन में अगर हमें बोला जाए कि नहीं नहीं इस बार टेम्परेचर और वॉल्यूम को रिलेट करना है तो आप ये वाली इक्वेशन का यूज़ करोगे। या फिर बोला जाए प्रेशर और टेम्परेचर को रिलेट करना है तो आप ये वाली इक्वेशन को यूज़ करोगे। तो ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन हो जाती हैं Adiabatic Process की, तो इन्हें याद रखना। A monoatomic ideal gas at P0, V0, T0 is compressed to half its initial volume. Find the final pressure and temperature of the gas. तो हमारे पास ये इस तरीके से इनिशियल स्टेट थी, उसको कंप्रेस कर दिया हमने, और इसको जब हमने कंप्रेस किया है तो हमारे देखो we not से वॉल्यूम तो हो गया है V naught divided by two. हमसे टेम्परेचर और प्रेशर फाइनल पूछा तो हमें दो इक्वेशन यूज़ करनी पड़ेगी। तो पहला पार्ट जिसमें हमें प्रेशर की कैलकुलेशन करनी है तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, पीवी की power gamma is equal to constant. और जब हमसे पूछा जाएगा टेम्परेचर तो हम क्या यूज़ करेंगे, टेम्परेचर के लिए हम टीवी की power gamma minus one is equal to constant, हमें ये यूज़ करना पड़ेगा। या फिर आप यहाँ पर प्रेशर का रेशियो पता कर सकते चुके हो तो प्रेशर और टेम्परेचर वाली इक्वेशन का भी यूज़ कर सकते हो। ज़बरदस्ती कैलकुलेशन लंबी हो जाएगी तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये है एक मोनोएटॉमिक आइडियल गैस, इसका कुछ तो यूज़ होगा। हमें सबसे पहले P V raise to power gamma अगर कांस्टेंट है तो गामा तो पता होना चाहिए। गामा की वैल्यू होती है F plus two divided by F. F यानी डिग्री ऑफ फ्रीडम। मोनोएटॉमिक के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है थ्री, तो ये थ्री प्लस टू यानी कि फाइव डिवाइडेड बाई थ्री हमारे पास वैल्यू आने वाली है। प्रेशर अगर हमसे फाइनल पूछा है तो हम इस इक्वेशन का यूज़ करेंगे। हमारे पास आ जाएगा P one V one into gamma is equal to P two V two into gamma. तो मैं लिख सकता हूँ P two is equal to P one times V one upon ये सॉरी we to की पावर गामा। इनिशियली हमारा जो प्रेशर था उसकी वैल्यू कितनी है, अच्छा यहाँ पे P naught V naught T naught लिखा हुआ है। प्रेशर इनिशियल था पी नॉट, वॉल्यूम इनिशियली हमारे पास कितना था, वॉल्यूम हमारे पास था वी नॉट। फाइनली हमारे पास वॉल्यूम कितना हो गया है, वो हो गया है V naught divided by two. उसकी पावर हमें चढ़ा देना है गामा, गामा है हमारा फाइव बाई थ्री। यहाँ से ये इस तरीके से कट जाता है और हमारे पास आता है two raised power five by three times P naught. यही हमारा प्रेशर फाइनल हो जाएगा। बहुत ही सिंपल था।
अब हमसे टेम्परेचर की बात करिए तो हमें ये वाली इक्वेशन का यूज़ करना है। देखो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, T one into V one की power gamma minus one is equal to T two into V two की पावर गामा माइनस वन। गामा की वैल्यू है five by three, five by three minus one की वैल्यू कितनी होती है, five minus three divided by three which is equal to two by three. तो मैं लिख सकता हूँ टी वन वी वन की power two by three is equal to T two V two की पावर टू बाई थ्री। यहाँ से पता चलता है T two is equal to T one multiplied by V one upon V two की power two by three which is equal to V one upon V two कितना है, हमारे पास फाइनल वॉल्यूम हाफ है, ये वाला जितना भी था उसका आधा हो गया ये, तो इसकी वैल्यू आ जाती है T one multiplied by two raise to power two by three is equal to T final. तो एक बहुत ही अच्छा सवाल था प्रेशर वॉल्यूम टेम्परेचर को रिलेट करता हुआ एडियाबेटिक एक्सपेंशन का। और एक क्वेश्चन देखते हैं, एक और बहुत ही अच्छा सवाल। Air at one atmospheric pressure and 300 Kelvin is adiabatically expanded such that its final pressure becomes 1 by 132 atm. Find the final volume and temperature of the air. पहले तो इसको हम सॉल्व करने से पहले मैं आपको चाहता हूँ कि आप इसका ग्राफ देख के समझने की कोशिश करो। हमारे पास कुछ ऐसी सिचुएशन होगी, यहाँ पर हमारी गैस थी, इनिशियली हमारा प्रेशर था कितना, वन ए टी एम। उसके बाद वो एडियाबेटिकली एक्सपैंड हुई है, है ना, तो जो भी इसका वॉल्यूम था उससे हम इस तरफ एक्सपैंड हुए होंगे। प्रेशर कितना कम हो गया है, यहाँ तक आ गया one by thirty two A T M तक। हमारे पास एक्चुअली कुछ ऐसा एडियाबेटिक एक्सपेंशन हुआ होगा। और हमसे पूछा है फाइनल, अ, वॉल्यूम और टेम्परेचर बताना है, वो भी हम बड़ी आसानी से बता सकते हैं। हमारे पास कुछ रिलेशंस हैं तो वो सॉल्व तो करें, लेकिन उससे पहले पता चले कि एडियाबेटिक में होता है P V raise to power gamma is equal to constant. यहाँ पर गामा की वैल्यू क्या आई, गामा होता है हमारे पास F plus two divided by F. F होती है degree of freedom, degree of freedom mono atomic diatomic के लिए हमें पता है, लेकिन एयर के लिए अभी हमें नहीं पता, तो इसको किस तरीके से सॉल्व करोगे। तो देखो एयर हमें पता है कि 99% एयर O two and N two से मिलकर के बनी है। अगर हम इसको आइडियल गैस अज्यूम कर रहे हैं तो हम इसको एक डाई एटॉमिक आइडियल गैस मान करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास एयर है 99% O2 and N2, इसका मतलब ट्रीटेड एज डाया एटॉमिक आइडियल गैस, नहीं तो ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो सकता, हम लोग के स्कोप से बहुत बार हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास गामा की वैल्यू कितनी हो जाती है, गामा होता है F plus two divided by F, degree of freedom diatomic के लिए होती है five, five plus two divided by five यानी कि हो जाता है सेवन बाई फाइव, हमारे पास गामा आ गया। अब हमें एडियाबेटिक की इक्वेशन लगा देनी है, क्या है, पी वन वी वन की power gamma is equal to P two V two की पावर गामा। अगर हमें वी टू पता करना है तो हम देखो यहाँ पर क्या लिखेंगे, V two is equal to, हाँ ये था वी वन, वी वन, अच्छा इसकी पावर भी गामा है, इसकी पावर भी गामा है, यहाँ पर जाएगा P one upon P two. All right, यहाँ पर इसका हम रूट लेना पड़ेगा तो जाएगा V two is equal to V one और ये बचता है हमारा P one upon P two की पावर कितना हो जाएगा वन बाय गामा। ठीक, यहाँ से वी टू की वैल्यू आ जाती है वी वन और मल्टीप्लाई करो, पी वन कितना था इनिशियली था one A T M, P two हो गया है one by thirty two A T M, तो ये हो जाता है हमारे पास ओवरऑल थर्टी टू की power one divided by gamma. Gamma इतना था तो वन डिवाइडेड बाई गामा कितना हो जाता है फाइव डिवाइडेड बाई सेवन। अब आपके लिए सवाल यहीं पे ख़त्म हो जाता है। फाइनल वॉल्यूम आपको ऐसे ही ऑप्शन दिए जाएंगे कि आप इसको देख करके आंसर मार्क कर पाओ, क्योंकि ये आप एग्ज़ाम हॉल में बिना कैलकुलेटर के बड़ी जल्दी सॉल्व नहीं कर सकते हो, राइट। तो इसका मैं आपको बता देता हूँ, वी टू की वैल्यू जो आने वाली है वो आती है eleven point nine times V one, तो ये हमारा आंसर हो जाता है। साथ में हमसे पूछा है टेम्परेचर ऑफ द एयर, तो टेम्परेचर बड़ा होगा या कम होगा। देखो एक बार फिर से समझो पहले, हमारे पास यहाँ पर हम थे, इस तरीके से हम एक्सपैंड हुए हैं एडियाबेटिकली। अच्छा, अगर हम आइसोथर्मल एक्सपेंशन होता सेम वॉल्यूम के बीच में तो इस तरीके से होता। अगर हम फाइनली यहाँ पहुँचते तो टेम्परेचर सेम होता। हम पहुँचते एडियाबेटिक में थोड़ा नीचे क्योंकि ग्राफ स्टीपर होता है और हम जानते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से टेम्परेचर बढ़ता है। तो यहाँ पर आप देखोगे ये कोई और आइसोथर्म पे हम पहुँच चुके हैं, यहाँ पर टेम्परेचर एक्चुअली कम है, तो हमारा फाइनल टेम्परेचर कम आने वाला है। देखते हैं उसकी कैलकुलेशन किस तरीके से की जा सकती है। फॉर टेम्परेचर इस बार हमें जो फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा वो होगा प्रेशर इंटू टेम्परेचर की power gamma upon one minus gamma is equal to constant. अब हमारे पास गामा की वैल्यू कितनी है, gamma upon one minus gamma, देखो ये कितना आ जाता है, गामा की वैल्यू थी seven upon five divided by one minus seven upon five, इसकी वैल्यू आ जाती है seven divided by minus two, है ना, एलसीएम लोगे तो, या फिर minus seven divided by two ये वैल्यू आ जाती है। तो पीटी की power minus seven by two is equal to constant. यहाँ पर आप इस पूरी इक्वेशन की पावर चढ़ा दो टू बाई सेवन, थोड़ा मैथमेटिक्स यहाँ पर लगेगी, टू बाई सेवन कर दोगे तो प्रेशर की power two by seven into temperature की power minus one will be constant. या फिर इसी को मैं रीअरेंज करके लिख सकता हूँ temperature is proportional to pressure की पावर टू बाय सेवन। तो हम लिख सकते हैं T two divided by T one is equal to P two divided by P one की power two divided by seven. अच्छा, P two divided by P one कितना है? पी टू की वैल्यू है one upon thirty two A T M, P one की वैल्यू है वन, तो ये जो पूरी वैल्यू है ये अपने आप में आ जाती है वन बाई थर्टी टू। यहाँ से हमारे पास पता चलता है वन बाई थर्टी टू की power two divided by seven. तो टी टू की वैल्यू हो जाएगी, इनिशियल टेम्परेचर कितना दिया हुआ है थ्री हंड्रेड केल्विन, तो three hundred divided by thirty two की power two by seven kelvin, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियरली आप इसको फटाक से एग्जाम हॉल में सॉल्व नहीं कर सकते हो, लेकिन कैलकुलेटर से इसकी जो वैल्यू आ जाती है वो अप्रॉक्सीमेटली आ जाती है वन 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 केल्विन। और जैसा कि हमने देखा था टेम्परेचर कम होगा, पहले था थ्री हंड्रेड केल्विन, अब कम होकर के ट्रिपल वन केल्विन पे हम पहुंच चुके हैं। ये एक बहुत ही सिंपल सवाल है, अभी तक हमने जैसे दो सवाल सॉल्व किए उस तरीके से आप इसे भी सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पर एक कैपिलरी ट्यूब है जिसमें उसकी वॉल्यूम को आप उसकी लेंथ से कंपेयर कर सकते हो। हमारे पास इस तरीके से मान लो ट्यूब है तो उसकी जो वॉल्यूम होगी, वॉल्यूम कितना हो जाता है, एरिया इंटू लेंथ। एरिया तो पूरी ट्यूब का कांस्टेंट होता है, तो एक्चुअली आप वॉल्यूम को प्रोपोर्शनल करोगे लेंथ से, और फिर आपको कंपेयर करना है वॉल्यूम और टेम्परेचर के बीच में रिलेशन। हमारे पास एडियाबेटिक में क्या होता है, P V raised power gamma is equal to constant, या फिर T V raised power gamma minus one is equal to constant. तो ये वाली इक्वेशन आपको यूज़ करनी है। वॉल्यूम की जगह आप लेंथ का यूज़ कर सकते हैं क्योंकि डायरेक्ट प्रोपोर्शनैलिटी वहाँ पर भी है। तो इसको सॉल्व ज़रूर करो और आपका जो भी आंसर है उसको कमेंट करना। फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन है Q is equal to W plus delta U. Adiabatic process में हीट तो हम देते नहीं हैं, तो जो भी उसका चेंज इन टेम्परेचर होता है, क्या होता है N C V delta T, वो उसके द्वारा जो भी वर्क डन किया जाता है उस पर डिपेंड करता है। अब वर्क डन हमें नहीं पता, हमें पता है एडियाबेटिक प्रोसेस का जो ग्राफ होता है वो इस तरीके का होता है। एरिया होगा, अगर ये पीवी ग्राफ है तो ये वाला एरिया ही हमारा work done by the gas होगा, लेकिन हमारे पास अभी तक कोई तरीका नहीं है कि इसको हम निकाल सकें, तो हमें इंटीग्रल का यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पर कैलकुलस का यूज़ करेंगे और डिराइव करते हैं एक एक्सप्रेशन कि work done in an adiabatic process क्या होता है। हमारे पास देखो वर्क डन कहीं भी, वर्क डन की जो वैल्यू होती है वो होती है integral of P dot D V.
अब यहाँ पर सॉल्व कैसे करें? एडियाबेटिक प्रोसेस में हमारे पास होता है P V raise to power gamma is equal to constant, है ना, ये हम डिराइव कर चुके हैं। इसका मतलब एडियाबेटिक प्रोसेस। और अब हम जो डेरिवेशन करने वाले हैं वो किसी भी जेनेरिक प्रोसेस के लिए ट्रू हो सकता है। अगर मैं गामा की जगह एक्स लिख दूंगा तो वो हमारा एक पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस को बोला जाता है। एक्स की वैल्यू टू हो सकती है, फाइव हो सकती है, एट पॉइंट नाइन हो सकती है, कोई भी आप वैल्यू रखो, वो एक प्रोसेस डिफाइन कर दिया हमने। तो जो भी अभी हम डेरिवेशन करने वाले हैं, यहाँ पे गामा को स्पेशल नंबर मत ट्रीट करना, कंसिडर करो वो एक एक्स कोई भी वैल्यू है, तो यही हमारा बाद में भी डेरिवेशन यूज़ हो जाएगा पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में। ऑलराइट, सॉल्व करना शुरू करते हैं। P V raise to power gamma is equal to constant, इसको मैं लिख सकता हूँ, मान लो ये कांस्टेंट है, सम कांस्टेंट की प्रेशर की वैल्यू हो जाती है K divided by V raise to power gamma, या फिर मैं लिख सकता हूँ K into V raise to power minus gamma. Okay, अब इसी प्रेशर को, ये जो हमने <laughs> निकाला है, इसको यहाँ पर रख दो, तो हमारे पास वर्क डन की वैल्यू आ जाती है। देखो के तो एक कांस्टेंट था, जो भी कांस्टेंट था, के को हम बाहर ले लेंगे, हमारे पास इंटीग्रल में बचता है V raise to power minus gamma into D V. इसको जब इंटीग्रेट करोगे तो हमारे पास इसका इंटीग्रल क्या आ जाता है, देखो के तो एज इट इज़ रहेगा, V raise to power minus gamma plus one divided by minus gamma plus one, और इसकी हम लिमिट्स लगा देंगे वी वन से लेकर के वी टू तक। मान लो हमारी गैस एक्सपैंड हुई है। अच्छा, ये आप फिर से इसको वेरीफाई भी कर सकते हो, इसको आप फिर से डिफ्रेंशिएट करके देख लो, तो यहाँ पर जो भी टर्म आगे होती है वो इधर आ जाएगी और इसकी पावर यहाँ से माइनस वन, तो इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे आपको फिर से ये मिलने वाला है, तो इसको आप चेक भी कर सकते हो। ऑलराइट, तो हमारे पास ये इंटीग्रल आ गया है और यहाँ पर अब वैल्यूज़ रख देते हैं, लिमिट्स लगा देते हैं। इसकी वैल्यू आ जाएगी के इंटू वी टू की power one minus gamma divided by one minus gamma minus K into V one की power one minus gamma divided by one minus gamma. अब यहाँ पर से हमें इस के को हटाना पड़ेगा। अच्छा, के क्या है? वो है P V raised power gamma is equal to constant, जो वैल्यू थी वो थी के। क्या मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ के इज इक्वल टू, हमने मान लो एक्सपेंड किया है ना, पी वन वी वन से लेकर के ऐसे गए थे पी टू वी टू तक, के तो ये वाला कांस्टेंट है, तो के की value P one V one raise to power gamma भी होगी और पी टू वी टू की पावर गामा भी होगी। तो यहाँ पर देखो क्योंकि वी टू का यूज़ हुआ है तो यहाँ पर मैं ये वाली वैल्यू रख दूंगा, और यहाँ पर क्योंकि वी वन का यूज़ हुआ है यहाँ पर मैं ये वाली वैल्यू रख दूंगा। देखो, और हमारे पास आंसर आ जाएगा यहाँ पर के की जगह मैं रख दूंगा पी टू वी टू की पावर गामा मल्टीप्लाइड बाय ये वी टू तो एज इट इज़ है ही सही, वी टू की power one minus gamma divided by one minus gamma minus, यहाँ पर देखो के की जगह मैं क्या रख दूंगा, पी वन वी वन की पावर गामा।
P one V one की power gamma multiplied by V one की power one minus gamma divided by one minus gamma. Okay, यहाँ पर अब आप देखोगे कि वी टू की पावर गामा है, मल्टीप्लाइड है वी टू की पावर वन माइनस गामा से, तो जब इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन होता है तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, gamma plus one minus gamma, और ये इस तरीके से कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये कैंसिल आउट हो जाते हैं। सिमिलरली यहाँ भी ये कैंसिल आउट हो जाते हैं। हमारे पास वैल्यू जाती है work done is equal to P two V two minus P one V one, denominator में आ जाएगा वन माइनस गामा। तो ये बहुत ही अच्छी इक्वेशन आ गया, बहुत ही सिंपल सा हमारे पास फॉर्मूला आ गया। Work done is equal to P two V two minus P one V one upon one minus gamma. ये हमारा आ गया वर्क डन का एक्सप्रेशन। हम इसको और थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे ताकि टेम्परेचर की टर्म में भी हम इसको लिख पाएँ। यहाँ पर प्रेशर और वॉल्यूम का ही रिलेशन है। अच्छा देखो, पी टू वी टू को क्या लिख सकता हूँ मैं, N R T two. P one V one को क्या लिख सकता हूँ, एन आर टी वन। तो इसको मैं लिख ही देता हूँ, this is equal to N R T two minus N R T one divided by one minus gamma. तो यही यहाँ पर आप एन आर कॉमन ले लोगे तो यह आ जाएगा N R T two minus T one upon one minus gamma. ये हमारा work done in adiabatic process आ गया है। तो याद कर लो, बहुत जगह इसको डायरेक्टली हम यूज़ करने वाले हैं। अब यहाँ पर हमने एक प्रोसेस यूज़ किया था ना, P V raise to power gamma is equal to constant था। अगर ऐसा प्रोसेस होता है, इसका मतलब ग्राफ पे अगर हमारे पास ये वाला प्रोसेस था जिसमें P V raise to power gamma constant होता है, तो वर्क डन ये आता है, यानी कि एरिया उसका मैग्नीट्यूड इस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। लेकिन गामा की जगह अगर मैं कोई एक्स वैल्यू रख दूँ तो हमारे वर्क डन में क्या फ़र्क होएगा, यहाँ पर गामा की जगह एक्स आ जाएगा। तो हम एक और चीज़ लिख लेते हैं, for any process where P V raise to power x is equal to constant, तो ये डेरिवेशन हम दोबारा नहीं करेंगे। वर्क डन की वैल्यू वहाँ हम सीधे लिखेंगे P two V two minus P one V one upon one minus x. ये वन माइनस गामा की जगह बेसिकली गामा को हमने रिप्लेस कर दिया है एक्स से, और इसी को आप लिख सकते हो N R delta T upon one minus x. इसको हम पॉलीट्रॉपिक में यूज़ करने वाले हैं। तो यही हमारा डेरिवेशन था।
Thermodynamics का सबसे अच्छा कॉन्सेप्चुअल सवाल। Starting with the same initial conditions, an ideal gas expands from volume V1 to V2 in three different ways. The work done by the gas is W1 if the process is isothermal, W2 if the process is isobaric, and W3 if the process is adiabatic. Then इनमें से कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा? बहुत ही कॉन्सेप्चुअल सवाल है। ग्राफ बनाओ, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। कैसे आया देखो, सॉल्व करते हैं। सबसे पहले तो हम इसका ग्राफ बनाएंगे। हमारे पास इस तरीके से ये प्रेशर है, यहाँ पर वॉल्यूम है, और starting with the same initial condition, तो मान लो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, ये मेरी इनिशियल कंडीशन है। तो हमारे पास पहली बात तो तीन प्रोसेस की बात करी है, आइसोबैरिक किया है, आइसोथर्मल किया है, एडियाबेटिक किया है। आइसोकोरिक को क्यों छोड़ दिया? आइसोकोरिक प्रोसेस में क्या होता है कि वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, तो अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो फिर एक्सपेंशन कैसे होगा, है ना, यहाँ पर एक्सपेंड हो रही है, तो इसलिए आइसोकोरिक को कंसिडर नहीं किया गया। सबसे पहले हम देखते हैं work done by gas is W one if the process is isothermal. तो आइसोथर्मल का ग्राफ बनाया जाए, यहाँ से हम एक्सपैंड कर रहे हैं इस तरीके से। हमारा इनिशियल वॉल्यूम था, यहाँ पर फाइनल वॉल्यूम देखो बढ़ गया है, हमने एक्सपेंशन किया है इस तरीके से, दिस इज आइसोथर्मल, ओके। और इसका जो वर्क डन है वो डब्ल्यू वन है, तो वो डब्ल्यू वन कौन सा वाला एरिया हो जाएगा? This red area is W one, okay. The work done by gas is W one. W two if the process is isobaric. Isobaric में क्या होता है हमारा, इस तरीके से प्रोसेस आएगा, प्रेशर वहाँ पर कांस्टेंट रहने वाला है और इनिशियल और फाइनल वॉल्यूम सेम है, तो हमारे पास ये प्रोसेस आ जाएगा। इसका जो एरिया होगा वो डब्ल्यू टू कहलाएगा। वो कौन सा वाला एरिया है? ये वाला पूरा एरिया होगा, this is W two. And W three if the process is adiabatic. तो एडियाबेटिक का ग्राफ कैसा होता है? एडियाबेटिक का भी ऐसा ही कुछ होता है, लेकिन आइसोथर्मल से स्टीप होता है, तो यहाँ से और नीचे से ऐसे गया होगा। तो हमारे पास एडियाबेटिक का ग्राफ कुछ और ऐसा गया होगा, ये हो जाएगा एडियाबेटिक और उसमें डब्ल्यू थ्री है एडियाबेटिक, इस तरीके से। तो हम यहाँ पर देख के बता सकते हैं कि हमारा जो एरिया है भाई, एरिया डब्ल्यू थ्री सबसे छोटा होगा, फिर उसके बाद डब्ल्यू वन होगा, फिर डब्ल्यू टू सबसे ज़्यादा होगा। तो हम यहाँ पर देख के लिख सकते हैं W two is more than W one which is more than W three, और ये ऑप्शन है option number A. Option number A is the correct answer.
An ideal gas initially at P1 V1 is isothermally expanded to P2 V2 and then compressed adiabatically to the same initial volume and pressure P3. If W is the net work done by the gas in the complete process, which of the following is true? तो हमारे पास कुछ केसेस हैं, ये भी आपको ग्राफ बनाओगे तो तुरंत दिख जाएगा प्रोसेस किस तरीके से है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे आया देखो, इसको सॉल्व करेंगे, ग्राफ बनाएंगे, सब बड़ी आसानी से आप इसको सॉल्व कर पाओगे। ग्राफ बनाना बहुत अच्छी बात हो जाएगी यहाँ पर। An ideal gas initially at P one V one is isothermally expanded to P two V two. तो पहली बात तो हमारे पास कोई एक इनिशियल कंडीशन ले लो, यहाँ पर ले ली हमने, मान लो ये है पी वन वी वन, यहाँ से ये एक्सपैंड हुई है आइसोथर्मली। आइसोथर्मल एक्सपेंशन कैसा होता है हमारा, ऐसा कुछ रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, और हम पहुँच गए हैं पी टू वी टू पर, आइसोथर्म है ये। ऑलराइट, इसके बाद यहाँ से क्या हुआ है, then compressed adiabatically to the same initial volume and pressure P three. तो इसको एडियाबेटिकली कंप्रेस करेंगे तो अगेन हम यहाँ पर तो नहीं आ सकते, लेकिन अगर मैं वॉल्यूम इतना ही करता हूँ तो या तो ये होगा मेरा ग्राफ या ये होगा, है ना। अब क्योंकि एडियाबेटिक ग्राफ ज़्यादा स्टीप होता है आइसोथर्मल से, तो हमारा ये वाला ग्राफ आने वाला है। हमारे पास Adiabatic Process यहाँ से देखो कुछ ऐसा जाएगा इस तरीके से। और ये इतना ही क्यों हुआ, क्योंकि देखो हमने सेम वॉल्यूम डिफरेंस, तो ये एक्चुअली सेम वॉल्यूम पे होने चाहिए। ये था हमारा वी वन, ये था हमारा वॉल्यूम वी टू, ये था हमारा प्रेशर पी वन, ये था हमारा प्रेशर पी टू, और ये कहीं पे आ जाएगा हमारा प्रेशर पी थ्री। तो बेसिकली आप समझ गए हो पी थ्री वी वन। हमें एक चीज़ तो पता चल गई है, P three is more than P one, ये हमारे पास ऑप्शन आ गया है। वर्क डन बारे के बारे में आपका क्या ख्याल है? पहली बात तो W is the net work done by the gas in the complete process. तो work done by the gas दो तरह से हो जाएगा। यहाँ से जब हम इधर जा रहे हैं तो गैस एक्सपैंड हो रही है, गैस ने पॉजिटिव वर्क किया है इतना। फिर उसके बाद गैस इस तरफ आ रही है तो गैस कंप्रेस हो रही है, गैस ने नेगेटिव वर्क किया है, और नेगेटिव वाला जो एरिया है वो ज़्यादा बड़ा है। तो ओवरऑल हमारा जो वर्क डन हो जाएगा वो हो जाएगा लेस देन ज़ीरो। तो ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है। पीवी ग्राफ का जो एरिया है वही होता है वर्क डन। एक्सपेंशन में पॉजिटिव वर्क डन है इतना, कंप्रेशन में नेगेटिव वर्क डन है ये पूरा का पूरा, और ये वाला नेगेटिव वाला एरिया बड़ा है तो हमारे पास net work done less than zero हो जाएगा बाय द गैस। ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारे पास? ये ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, इसलिए B is the correct answer.
ये भी एक बहुत ही अच्छा सवाल है। तो 5.6 litre of helium gas at STP is adiabatically compressed to 0.7 litres. Taking the initial temperature to be T naught, the work done by the gas is कितना? Work done by the gas कैसे कैलकुलेट करोगे? सबसे पहली बात तो हमारे पास वर्क डन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, P two V two minus P one V one upon one minus gamma. आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो। हमारे पास हाँ प्रेशर पता है हमें और इनिशियली वॉल्यूम पता है, फाइनली हमें प्रेशर पता चल जाएगा और वॉल्यूम पता चल जाएगा। वॉल्यूम तो हमें दिया ही हुआ है दोनों, इस तरीके से हम सॉल्व कर सकते हैं। या फिर आप टेम्परेचर में चेंज पता कर लो तो उसके हिसाब से हम N R delta T upon one minus gamma वो भी सॉल्व कर सकते हैं। और टेम्परेचर में चेंज कैसे पता करोगे, उसके लिए हमारे पास एक रिलेशन है, कौन सा है, T V raise to power gamma minus one is equal to constant. Volume के रेशियो पता है हमें इनिशियल फाइनल के, टेम्परेचर का भी आप रेशियो पता कर सकते हो, करेक्ट। इनिशियल टेम्परेचर हमें पता है टी नॉट दिया गया है, तो इससे आप सॉल्व कर सकते हो। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम देखेंगे कि हमारे पास हीलियम गैस है और वो एक मोनो एटॉमिक गैस है ना, मोनो एटॉमिक। तो हमारे पास यहाँ पर गामा की वैल्यू कितनी आ जाती है, F plus two divided by F. Degree of freedom mono atomic के लिए होती है थ्री, तो ये three plus two divided by three यानी कि फाइव डिवाइडेड बाई थ्री वैल्यू आ जाती है। अच्छा, गैस को कंप्रेस किया जा रहा है। सबसे पहले इसका पीवी ग्राफ अगर मैं बनाऊँ तो कुछ ऐसा होगा, प्रेशर होगा, यहाँ पे वॉल्यूम होगा, यहाँ पे कहीं हम होंगे। इस तरीके से कंप्रेस किया गया है गैस को कि वॉल्यूम उसका कम हुआ है तो प्रेशर अपने आप बढ़ जाएगा, हम ऐसा देखते हैं। यहाँ पे work done by the gas negative आने वाला है, है ना, कंप्रेशन में work done by the gas negative होता है, तो work done on the gas positive होगा। और हमसे पूछा भी है work done on the gas, तो हमारा जो भी वर्क डन आएगा उसका माइनस कर दोगे, मतलब माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो हमारे पास work done on the gas आने वाला है। ऑलराइट, सॉल्व करना शुरू करते हैं। हमारे पास वर्क डन का फॉर्मूला है P two V two minus P one V one upon one minus gamma. मैं यहाँ पर ये वाला यूज़ नहीं करना चाहूँगा, मैं यूज़ करूँगा N R delta T upon one minus gamma. क्या मुझे नंबर ऑफ मोल्स पता है? देखो एस टी पी पर हमारे पास इनिशियली 5.6 लीटर था, है ना, इनिशियली 5.6 लीटर एस टी पी, यहाँ से हम आए हैं 0.7 लीटर और उसका प्रेशर भी कुछ बढ़ चुका होगा, टेम्परेचर तो खैर बदल ही गया होगा। क्या मैं यहाँ से नंबर ऑफ मोल्स पता कर सकता हूँ? देखो एस टी पी पर वन मोल की वॉल्यूम कितना होता था, वन मोल।
At S T P is equal to twenty two point four litre gas होती है। ये है फाइव पॉइंट सिक्स लीटर, तो क्या फाइव पॉइंट सिक्स लीटर इसका वन फोर्थ है? तो इससे मुझे पता चलता है N is equal to five point six divided by twenty two point four litre litre is equal to one by four mole. ये हमें पता चल गया। आर एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है। डेल्टा टी की वैल्यू मैं कैसे पता करूँ? उसके लिए मेरे पास बहुत ही अच्छा फॉर्मूला है, T V raise to power gamma minus one is equal to constant, है ना। तो यहाँ से आ जाता है टेम्परेचर इंटू वॉल्यूम। गामा की वैल्यू कितनी थी? Five by three, five by three minus one वो कितना हो जाता है? Five minus three divided by three यानी कि टू बाई थ्री। टी वी की power two by three is equal to constant. या फिर मैं लिख सकता हूँ टी टू वी टू की power two by three is equal to T one V one की power two by three. T two की वैल्यू आ जाती है T one into V one upon V two की पावर टू बाई थ्री। अच्छा, वी वन कितना है हमारा? इनिशियली था फाइव पॉइंट सिक्स लीटर, फाइनली हो गया है पॉइंट सेवन लीटर। तो ये हो जाएगा टी वन, इनिशियली टेम्परेचर था टी नॉट, वॉल्यूम में जो रेशियो है वो है five point six upon point seven, इसकी पावर टू बाई थ्री। इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है? देखो ये है T naught, five point six divided by ये कितना हो जाता है यार, ये एट है ना, एट की पावर टू बाई थ्री। अच्छा, एट की power two by three, eight का क्यूब रूट कितना होता है? टू। तो ये हो जाता है टी नॉट इंटू टू का स्क्वायर यानी कि फोर टी नॉट। हमारे पास फाइनल टेम्परेचर आ चुका है कंप्रेशन के बाद। तो अब यहाँ से मुझे पता चल जाता है इनिशियल टेम्परेचर था टी नॉट, फाइनल टेम्परेचर है फोर टी नॉट। तो वर्क डन के लिए हमारा ये जो फॉर्मूला है इसमें डेल्टा टी का इस्तेमाल है। डेल्टा टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? थ्री टी नॉट। तो work done is equal to N की जगह मैं रखूँगा वन बाई फोर, आर की जगह मैं रखूँगा आर, डेल्टा टी नॉट की जगह मैं रखूँगा three T naught divided by one minus gamma की वैल्यू कितनी है फाइव डिवाइडेड बाई थ्री। यहाँ से मेरे पास वैल्यू आ जाती है three by four R T naught divided by three minus five divided by three. तो यह आ जाता है आ, नीचे हो जाएगा ये माइनस टू और ये थ्री ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा नाइन अपॉन एट माइनस का R T naught. This is work done by the gas. Work done on the gas क्या हो जाएगा, इसी को आप माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा आंसर आ जाएगा option number C, work done on gas is equal to minus of W gas. ये डब्ल्यू गैस था, इससे हमारे पास आ जाता है nine upon eight R T naught. बहुत ही अच्छा सवाल था। एक और सवाल देखते हैं।
Work done in adiabatic process, देखो अभी हमने देखा था वर्क डन का जो हमारे पास फॉर्मूला है वो क्या है, N R delta T upon one minus gamma. ये हमने डेराइव किया है। इसको हमने कैसे डेराइव किया था, हमने यूज़ करा था P V raised to power gamma is equal to constant लिया था, हमने लिखा था P V is equal to N R T होता है। उसके बाद हमने इंटीग्रेट कर दिया था पी डॉट डी वी को, उससे हमें मिला था work done is equal to ये वाली जो इक्वेशन है ये मिल गई थी, work done is equal to N R delta T upon one minus gamma. अब हम फर्स्ट लॉ के हिसाब से अप्रोच करेंगे। फर्स्ट लॉ के हिसाब से होता है Q is equal to W plus delta U. हमारे पास एडियाबेटिक प्रोसेस में हीट तो ज़ीरो होती है, तो यहाँ से हमें क्या मिलता है, work done is equal to minus of delta U. Delta U एक स्टेट फंक्शन है, उसको प्रोसेस से कोई लेना देना नहीं होता, वो इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। यहाँ से हमारे पास आ जाता है work done is equal to minus of delta U क्या होता है, N C V delta T, N C V delta T. तो ये वाला फॉर्मूला सही है या ये वाला फॉर्मूला सही है? एक्चुअली आप देखोगे कि दोनों सेम ही तो चीज़ लिखी हुई है। यहाँ से अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूँ, है ना, तो मुझे क्या पता चलता है, R upon one minus gamma is equal to minus का सी वी, है ना। यही तो यहाँ से निकल के आ रहा है, N delta T, N delta T यहाँ पर है। ऑल राइट, चेक कर लेते क्या ऐसा होता है। यहाँ पर देखो वन माइनस गामा है ना, डिनोमिनेटर में इसको देखना शुरू करते तो R upon one minus gamma क्या होता है, C P upon C V. यहाँ पर से वैल्यू आप चेक करोगे तो ये हो जाएगा, एल सी एम ले लो यहाँ पर, ये हो जाएगा C V minus C P नीचे आ जाएगा, ऊपर आर था और हमारा सी वी ऊपर चला जाएगा। यहाँ पर ये जो चीज़ है ये क्या है, मेयर्स रिलेशन से पता चलता है C P minus C V is equal to R, ये है सी वी माइनस सी पी, तो ये है माइनस are, तो ये हो जाता है R C V upon minus R, तो ये कट जाता है, इसकी वैल्यू माइनस सी वी आ जाती है। देखो माइनस सी वी इधर था, माइनस सी वी इधर था, तो बेसिकली दोनों ही सेम बातें हैं। इसका डेरिवेशन यहाँ से आता है, हमने जो किया है ये आता है हमारा एनर्जी कंजर्वेशन से। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, आप दोनों ही यूज़ कर सकते हो, आंसर सेम ही आने वाला है। लेकिन यहाँ से हमें एक चीज़ ज़रूर पता चल जाती है, वो क्या कि यहाँ पर आप देखोगे कि C V is equal to आप लिख सकते हो R upon gamma minus one. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट बन गया, इसको आपको याद रखना है।
ये एक बहुत ही अच्छा सवाल है एडियाबेटिक प्रोसेस का, जिसमें आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे, आप प्रोसेस को बहुत अच्छे से विजुअलाइज कर पाओगे। Compare the work done by one mole each of monoatomic, diatomic and polyatomic gases in adiabatic expansion for the same volume change, for the same temperature change and for the same pressure change. इसको किस तरीके से किया जाए, अप्रोच करना क्या है हमें, वर्क डन को कंपेयर करना है। तो बेसिकली हमारे पास तीन तरह की गैस है, मोनोएटॉमिक, डायटोमिक एंड पॉलीएटॉमिक, यानी तीनों की गामा हमारे पास अलग-अलग आने वाली है। सबसे पहले तो हम गामा के बारे में बात कर लेते हैं। मोनोएटॉमिक, मोनोएटॉमिक में हमारे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है थ्री, गामा की वैल्यू हो जाएगी F plus two divided by F, यानी ये वाली वैल्यू आ जाती है five divided by three. Okay, diatomic के लिए हम यही कैलकुलेशन करेंगे। डायटोमिक डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है वहाँ पर फाइव, गामा की वैल्यू हो जाएगी five plus two divided by five, यानी कि सेवन डिवाइडेड बाय फाइव। और पॉलीएटॉमिक नॉन लीनियर, उसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है सिक्स, गामा की वैल्यू वहाँ पर जाएगी six plus two divided by six, यानी कि फोर डिवाइडेड बाय थ्री। अच्छा, इनकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ क्या होती हैं? ये होता है वन पॉइंट सिक्स सेवन, ये वाली वैल्यू हो जाती है हमारी वन पॉइंट फोर और ये वाली वैल्यू हो जाती है वन पॉइंट थ्री थ्री। तो हम देखते हैं कि गामा की वैल्यू कम हो रही है जैसे जैसे हमारी डिग्रीज ऑफ फ्रीडम बढ़ रही है। ओके, अब हमें वर्क डन को कंपेयर करना है तो हम स्टार्ट करेंगे ग्राफ बनाने से। ये हमारे पास पीवी ग्राफ हम बना रहे हैं, ये है प्रेशर, ये है वॉल्यूम। मान लो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ कोई भी एक्सपेंशन का प्रोसेस और हम बात कर रहे हैं for the same volume change. तो ये है मान लो हमारा initial volume, this is V one, और इस वी वन से एक्सपैंड करके हमें जाना है वी टू तक। मान लो ये वी टू है। अगर हमारा प्रोसेस जो हम जानते हैं आइसोथर्मल प्रोसेस में करता तो देखो हमारे पास इस तरीके से एक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आता है, P V is equal to constant, ये है आइसोथर्म। अब एडियाबेटिक एक्सपेंशन जब होता है तो हमारे पास इस तरीके से स्टीपर ग्राफ आता है। एडियाबेटिक प्रोसेस में वर्क डन आइसोथर्मल एक्सपेंशन से कम होगा, लेकिन हमें आइसोथर्मल और एडियाबेटिक को कंपेयर नहीं करना है इस बार। इस बार हमें तीनों एडियाबेटिक हैं उनको कंपेयर करना है। तो हमारे पास तीन एडियाबेटिक आएंगे, वो इस तरीके से अलग अलग आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि P V raise to power gamma की वैल्यू कांस्टेंट है और गामा तीनों में अलग अलग आता है, तो हमारे पास तीन अलग अलग ग्राफ आने वाले हैं। तो कौन सा वाला किस तरीके से, कौन सा वाला कौन सा है, पता कैसे करेंगे? हम पहले डिफाइन करते हैं हमारे पास जो इक्वेशन है, पी वी की power gamma is equal to constant होता है। अब इसी को हम डिफ्रेंशिएट करेंगे और स्लोप पता करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर ये देखो, ये है हमारा वाई एक्सिस, ये है हमारा एक्स एक्सिस। तो हमारा स्लोप क्या होता है? स्लोप होता है D Y upon D X. हमारे केस में हो जाएगा D P upon D V. हमें D P upon D V पता करना है, तो यहाँ पर इसको डिफ्रेंशिएट कर दो पार्शियल, ये हो जाता है P into gamma times V की power gamma minus one times D V plus V raise to power gamma times D P is equal to zero. यहाँ पर दोनों तरफ आप P V raise to power gamma से डिवाइड कर दो इस तरीके से, P V raise to power gamma से। यहाँ पर आप देखोगे आपके पास जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी gamma times D V upon V plus D P upon P is equal to zero. यहाँ से हमें मिलता है D P upon D V is equal to minus gamma times P upon V. ये है हमारा स्लोप। हमारे पास Adiabatic Process में स्लोप की वैल्यू आ गई। अब हम मान के चल रहे हैं कि इस क्वेश्चन में हमें स्टार्टिंग में इनिशियल पॉइंट सभी का एक ही था, वहीं से हम एक्सपैंड करते हैं। ओके, अगर मैं यहाँ से एक्सपैंड करता हूँ तो आइसोथर्मल का ग्राफ ऐसा आता है, लेकिन एडियाबेटिक का ग्राफ थोड़ा स्टीप होता है, ये हम जानते हैं। और वो जो स्टीपनेस के लिए फैक्टर है हमारे पास वो है गामा का। देखो इसका जो स्लोप होता है वो होता है minus P upon V. Adiabatic का स्लोप हो जाता है minus gamma P upon V. तीन प्रकार की गैस हैं, तीनों के लिए गामा की वैल्यू अलग अलग है। जिसका गामा ज़्यादा होगा उसका स्लोप ज़्यादा स्टीप हो जाएगा। तो गामा किसका सबसे ज़्यादा है? मोनोएटॉमिक का। तो मोनोएटॉमिक का ग्राफ सबसे नीचे इस तरीके से आने वाला है। यहाँ पर हम लिख सकते हैं this is mono, this is diatomic and this is polyatomic. तो यहाँ पर हमारे पास सारे के सारे ग्राफ हमने बना लिए। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारा जो work done by the gas है आइसोथर्मल में सबसे ज़्यादा है, उसके बाद पॉलीएटॉमिक में आएगा, फिर उसके बाद डायटॉमिक करेगी और मोनोएटॉमिक सबसे कम वर्क डन कर रही है, क्योंकि वर्क डन क्या होता है integral of P D V, जो कि ये वाला एरिया हमारे पास होता है, करेक्ट। तो हम लिख देंगे work done in isothermal is more than work done by polyatomic, है ना।
which is more than work done by diatomic, which is more than work done by monoatomic. तो हमारे पास ये एक ऑर्डर आ गया, पर ये आया है तो अगर हमारा एक्सपेंशन सेम इनिशियल और फाइनल वॉल्यूम के बीच में हुआ है। अब देखते हैं अगर सेम टेम्परेचर चेंज के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे हमें फिर से ग्राफ बनाना पड़ेगा। ये है हमारा प्रेशर, ये है हमारा वॉल्यूम। इनिशियल कंडीशन मान लो यहाँ पर है, सेम टेम्परेचर चेंज किस तरीके से ग्राफ बनाया जाए। तो यहाँ पर देखो हम कुछ आइसोथर्म्स बनाते हैं। ये था मान लो हमारा इनिशियल टेम्परेचर वाला आइसोथर्म, ये है हमारा फाइनल टेम्परेचर वाला आइसोथर्म, ये हमारा टी इनिशियल, ये है टी फाइनल। अब हमारे पास एडियाबेटिक एक्सपेंशन होना है, तो देखो ये कंडीशन तो हमेशा सही है, तो यहाँ से हमारे पास जो ग्राफ होगा आइसोथर्मल का ग्राफ तो ये जाता है, उससे तो नीचे ही जाने वाला है हमारे पास ग्राफ इस तरीके से। और मोनोएटॉमिक का सबसे ज़्यादा स्टीप होता है, डायएटॉमिक का उससे थोड़ा कम होगा, पॉलीएटॉमिक का थोड़ा और कम स्टीप होगा इस तरीके से। हमारे पास यहाँ पर जो ग्राफ्स आने वाले हैं आपकी बार वो देखो इस तरीके से आ जाएंगे। ये है हमारी मोनोएटॉमिक, मोनो, ये है हमारी डायएटॉमिक और ये है हमारी पॉलीएटॉमिक, है ना। तो यहाँ पर देखोगे आप कि इस पॉइंट पर अगर मैं कंपेयर करूँ तो सबसे ज़्यादा स्टीप कौन सी है, मोनो। यहाँ भी सबसे स्टीप थी मोनो। हमारे पास सभी का इनिशियल टेम्परेचर ये वाला है, सभी प्रोसेसेस में जो फाइनल टेम्परेचर है वो इस आइसोथर्म पे है, तो सभी का फाइनल टेम्परेचर भी सेम है। इनिशियल और फाइनल टेम्परेचर दोनों के बराबर हो गए। मोनोएटॉमिक ने कितना वर्क किया है, मोनोएटॉमिक ने इतना सा वर्क किया है। डायएटॉमिक ने कितना, डायएटॉमिक ने थोड़ा एक्स्ट्रा वर्क किया है ये वाला, और ट्राईएटॉमिक ने तो सबसे ज़्यादा वर्क डन किया है। अगर हम सेम टेम्परेचर डिफरेंस के बीच में वर्क डन की बात करें एडियाबेटिक एक्सपेंशन में, तो ये वाली चीज़ अभी भी वैलिड है, बस आइसोथर्मल के लिए तो वो टेम्परेचर चेंज होता ही नहीं है, तो इसको हम यहाँ से हटा देंगे। अब आते हैं हम सेम प्रेशर चेंज के बारे में बात करें। फिर से हम एक ग्राफ बनाएंगे इस तरीके से। यहाँ पर है हमारा प्रेशर, यहाँ पर है हमारा वॉल्यूम। मान लो ये थी हमारी इनिशियल कंडीशन इस तरीके से, और हमारे पास कुछ फाइनल प्रेशर होगा यहाँ पर। अगर हमारा आइसोथर्मल ग्राफ होता तो वो इस तरीके से आता, दिस इज आइसोथर्मल, है ना। उसके बाद यहाँ से हमारे पास एडियाबेटिक के तीन इस तरीके से ग्राफ आएंगे। जो सबसे ज़्यादा स्टीप है वो मोनोएटॉमिक है, फिर डायएटॉमिक, फिर पॉलीएटॉमिक।
तो यहाँ पर ये है हमारा मोनो एटॉमिक, मोनो, ये है हमारा डाई एटॉमिक और फिर उसके बाद ये है हमारा पॉली एटॉमिक। तो अगर सेम प्रेशर डिफरेंस के बीच में एक्सपेंशन हुआ है, आइसोथर्मल में सबसे ज़्यादा work done by the gas होगा, ये वाला एरिया। उसके बाद फिर आ जाएगी पॉलीएटॉमिक, फिर आ जाएगी डायटॉमिक, और सबसे कम जो वर्क डन किया है वो है मोनो एटॉमिक ने। तो हमारे पास ये रिलेशन सभी जगह वैलिड है, चाहे तो सेम वॉल्यूम चेंज हो, सेम टेम्परेचर चेंज हो या फिर सेम प्रेशर चेंज हो। तो आप इसको अब फील करने की कोशिश करते हैं कैसे ये काम कर रहा है। देखो हमारी जो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन है कि heat supplied is equal to work done plus delta U. अब Adiabatic Process में तो क्यू की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो वर्क डन की वैल्यू आ जाती है माइनस ऑफ डेल्टा यू। जितना इंटरनल एनर्जी कम होगी उतना ही वर्क डन वो गैस करेगी। अब मान लो हमारी गैस यहाँ पर इस तरीके से एक्सपैंड हो रही है, है ना, तो उसकी कुछ इंटरनल एनर्जी होगी। अगर हम सेम टेम्परेचर डिफरेंस की बात करें, है ना, तो इंटरनल एनर्जी में चेंज कितना होता है, F by two N R delta T. अगर सेम टेम्परेचर डिफरेंस की बात करी जाए तो जिसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम ज़्यादा होगी उसका इंटरनल एनर्जी में चेंज ज़्यादा होगा, है ना, तो उसी ने ज़्यादा वर्क किया है। तो यहाँ पर हम ग्राफ देख के बता सकते हैं कि पॉलीएटॉमिक जो है वो उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम ज़्यादा होती है ना, उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम सबसे ज़्यादा होती है, तो वो सबसे ज़्यादा वर्क कर देती है। और इसी तरीके से मोनो एटॉमिक वो तो है ही, उसके पास मोनो एटॉमिक वो ज़्यादा उसकी डिग्री ऑफ फ्रीडम है नहीं, तो ज़्यादा एनर्जी इंटरनली स्टोर ही नहीं करती है, तो वो ज़्यादा वर्क डन इसीलिए कर नहीं पाती। तो हमें यही समझना होता है। तो इसको फील करने का सबसे अच्छा तरीका ये है कि हम इस ग्राफ को याद रखें। हमारे पास आइसोथर्मल का ग्राफ होता है, है ना, जो होता है P V is equal to constant. फिर वी रेस टू पावर हम गामा चढ़ा दें, P V raise to power gamma is equal to constant, तो एडियाबेटिक आता है। गामा की वैल्यू जितनी छोटी है ग्राफ आइसोथर्मल के उतने पास है। गामा की वैल्यू बढ़ती जाएगी, ग्राफ स्टीपर होता जाएगा, और मोनो एटॉमिक में वो सबसे ज़्यादा स्टीप है। तो इस तरीके से आपको ये वाला ग्राफ याद होना चाहिए। इससे कई बार सवाल डायरेक्टली पूछे गए हैं। तो एक और सवाल देख लेते हैं। PV plots of two gases during adiabatic processes are shown in the figure. Plots 1 and 2 should correspond respectively to. तो हमारे पास बहुत ही अच्छा सा सिंपल सा क्वेश्चन है पिछले कॉन्सेप्ट पे बेस। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे आया सॉल्व कर लेते हैं। देखो हमें बोला जाता है कि इनमें से एक आइसोथर्मल और एक एडियाबेटिक है, तो हमें समझ जाना है कि ये वाला आइसोथर्मल है जो ज़्यादा स्टीप है वो एडियाबेटिक है। अब दोनों ही एडियाबेटिक हैं तो इनमें से कौन सा वाला कौन सा होगा, जो जितना ज़्यादा स्टीप होता है यानी कि वो मोनो एटॉमिक है ना। तो यहाँ पे हमें देख के ही पता चल जाता है this is mono, this is diatomic. तो ग्राफ वन डायाटॉमिक का है, ग्राफ टू मोनो एटॉमिक का है। प्लॉट वन पहली वाली डाया एटॉमिक होगी है ना, पहली वाली डाया एटॉमिक, दूसरी वाली mono atomic. Option number B is the correct answer. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Adiabatic Process हमने पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया, तो वहाँ पे कोई भी हीट का इंटेक नहीं होता है, कोई भी हीट वहाँ से बाहर नहीं जाती है। लेकिन यहाँ पर कुछ और चीज़ें हो सकती हैं, तो आप पहले तो सबसे कमेंट करो, कुछ भी कमेंट करो, कमेंट करोगे तो वीडियो यूट्यूब रेटिंग में ऊपर आएगा। साथ में आपको करना है कुछ मदद मेरी, प्लीज़ कुछ अमाउंट डोनेट करो, इस क्यू आर कोड को स्कैन करो किसी भी यू पी आई ऐप से, ताकि मुझे मदद मिले और मैं और भी इस तरह के वीडियोज़ आपके लिए बना पाऊँ। तो उसके लिए इस क्यू आर कोड को स्कैन करना, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और हम मिलेंगे अगले वीडियो में।